ellenabad उपचुनाव की जंग बिल्कुल अंतिम पलों में पहुंच चुकी है। चुनाव प्रचार के बहुत कम, आप कह सकते हैं कि घंटे बचे हैं, बहुत कम समय बचा के तमाम धुरंधर मैदान में हैं। अपनी अपनी पार्टी के उम्मीदवारों के पक्ष में वोट की अपील की जा रही है और तमाम दलों के जीत के दावे भी हैं। लेकिन गठबंधन की क्या तैयारी है और खास तौर पर जेजेपी किस तरह से चुनाव प्रचार कर रही है, इसे लेकर बात करेंगे। जेजेपी के राष्ट्रीय अध्यक्ष डॉक्टर ajay singh chautala हमारे साथ मौजूद हैं। सर, पहला सवाल आपसे ये, आप बहुत फील्ड में गए, आपने लोगों से बात की, क्या कुछ माहौल है ellenabad का?
पिछले जब से चुनाव शुरू हुआ है मैं तो निरंतर ellenabad विधानसभा क्षेत्र के सभी गांव में गया हूं और डे बाय डे चुनाव जो है वो अपने पीक पे चला गया है। अब तो निर्णय करना वहाँ के मतदाताओं का काम है। आज अभी चंद घंटे ही बाकी बचे हैं चुनाव प्रचार के, पर जिस तरह का जोश और उत्साह लोगों में है उसको देखते हुए मैं कह सकता हूँ कि घमंड की राजनीति जब चकनाचूर होगी और विकास का दौर शुरू होगा।
जेजेपी बहुत ज़्यादा एक्टिव दिखी है, आपकी बात करें या नैना चौटाला जी की बात करें, दुष्यंत जी, दिग्विजय, बहुत एक्टिव आप लोग दिखे हैं, क्या कारण है? अभी ये कहते हैं कि आप उनके खिलाफ प्रचार कर रहे हैं, इसलिए आप लोग इतना एग्रेसिव होकर वोट की अपील कर रहे हैं, प्रचार कर रहे हैं।
राजनीति में जब दिशा अलग है तो उसमें ये बात तो उनको कहनी नहीं चाहिए। वो तो यहाँ से चल के जींद जाके प्रचार करके आए थे, बाढड़ा में प्रचार करके आए थे, उचाना में करके आए थे, तब उन्हें ये बात नहीं ध्यान थी कि ये जो तू न्योता डाल रहा है ये सवाया करके मिलेगा। तो हमने तो पिछले चुनाव में उसका विरोध किया ही नहीं था, इसी वजह से वो विधानसभा का दरवाज़ा देख पाया था।
ellenabad चुनाव में आप लोगों ने विरोध नहीं किया, इसलिए वो जीत पाए थे।
पिछले चुनाव में हमने कहीं कोई विरोध किया और किसी को कहा हो तो बताओ।
अच्छा, ellenabad को लेकर बात ये है कि गढ़ है abhay chautala का, बहुत मजबूत हो रखे हैं, तीन बार विधायक रह गए हैं और खुद की मर्जी से ही इस्तीफा दिया है।
गढ़ तो होते थे राजाओं के, वो अब खंडर में तब्दील हो गए। गढ़ किसी के नहीं बचे। प्रजातंत्र में जनशक्ति ही सबसे बड़ी शक्ति है। फैसला वहां के निर्णायक मतदाताओं को करना है।
जी, एक सवाल सुनकर शायद आप थक भी गए होंगे कि एक भाई अपने भाई के पक्ष में प्रचार कर रहा है, दूसरा भाई उसके खिलाफ प्रचार कर रहा है, उस पर आप क्या कहेंगे?
ये भाई भाई के खिलाफ प्रचार की बात नहीं है। मैंने आपको बताया कि जिस तरीके से उसने जो न्यूते डाले हैं वो तो उसको सवाए मिलेंगे ही।
जी। आज अभय सिंह जी से भी हमने बात की, उनकी ओर से कहा गया कि आप om prakash chautala को लेकर भी गलत बयान दे रहे हैं, गलत शब्दों का इस्तेमाल कर रहे हैं।
कोई कोई एक शब्द मुझे बता दे, मैं तो पूजनीय है मेरे, मैं उनकी शान के खिलाफ आज तक कभी एक लफ्ज ना बोला ना बोल सकता।
जी। इनेलो ये उम्मीद कर रही है कि कार्यकर्ताओं में नया जोश आएगा, नया उत्साह आएगा।
जबकि जबकि वो अच्छी राजनीति कर रहे हैं, वो तो मेरी मरी हुई माँ के भी वीडियो लोगों को दिखाते हुए घूम रहे हैं।
जी बोले।
ये परिवार की लड़ाई सर ज्यादा लगती है बाई इलेक्शन से, ऐसा कुछ है?
नहीं, परिवार की लड़ाई नहीं, राजनीति में परिवार की बात ही नहीं। परिवार तो जब कभी दुख तकलीफ होगा तो फिर इकट्ठे होंगे।
जी, दुख तकलीफ में इकट्ठे होंगे लेकिन राजनीति अलग अलग है।
राजनीति अलग अलग है।
जी। अच्छा, ये जो बाई इलेक्शन है वो हरियाणा की राजनीति की दिशा और दशा तय करेगा, ऐसा कुछ है कि इनेलो मजबूत हो जाएगा, कार्यकर्ताओं में नया ऊर्जा का संचार होगा अगर वो जीते?
तो वो तो पहले ही जीते हुए थे, इस्तीफा उन्होंने क्यों दिया, किस मकसद को लेकर के दिया, और जिस मकसद को लेकर के दिया क्या वो पूरा हो गया? तो फिर क्यों आज चुनाव में आ गए? चुनाव से पहले वो कहते थे कि मैं तो वोट मांगने भी नहीं जाऊंगा, आज दरवाजे दरवाजे पे नाक रगड़ते हुए घूम रहे हैं।
जी। अच्छा, मैंने दुष्यंत जी से भी सवाल किया सर कि ऐसा क्यों है कि किसानों को लेकर आप लोगों का विरोध ज्यादा है तुलनात्मक रूप से बीजेपी के मुकाबले लोग आप लोगों की ज्यादा खिलाफत कर रहे हैं?
किसानों का विरोध नहीं है, ये प्री प्लान्ड उन्हीं के लोगों का विरोध है। और बाकायदा हमने आइडेंटिफाई करके कल भी मीडिया के सामने एक आदमी को पकड़ करके दिखाया जिसकी गाड़ी पे लोकदल के झंडे लगे हुए थे, जिसके हाथ में उनका बैंड पहना हुआ था। वो लोग विरोध कर रहे हैं, वो काले झंडे लेकर के खड़े हो जाते हैं।
जी। गोपाल कांडा को लेकर ये कहा जाता है कि digvijay chautala की कुछ पोस्ट हैं जो कि वायरल हो रही हैं या फिर तस्वीरें हैं कि वो पहले खिलाफ उनके प्रदर्शन करते थे गीतिका शर्मा मामले में और अब उनके साथ खड़े हैं।
कभी कोई दिखाएं तो सही हमें वो पोस्ट।
सोशल मीडिया पर बहुत वायरल है सर।
मुझे मैं मैं तो कह रहा हूँ मुझे दिखाओ तो सही, आप वो सोशल मीडिया पे जो वायरल हुई है वो मेरे सामने भी आप दिखाओ तो सही।
जी। यानी digvijay chautala ने कोई विरोध नहीं किया था?
हम आमने हम आमने सामने चुनाव लड़े थे, राजनीतिक विरोधता एक अलग चीज़ की बात है।
जी।
भाजपा के खिलाफ भी चुनाव लड़े थे, परंतु आज हम मिलकर के सरकार चला रहे हैं और वो भी हमारे सहयोगी हैं।
जी। कितना रिस्पॉन्स आप लोगों को मिल रहा है जेजेपी पार्टी को खास तौर पर ellenabad में?
गठजोड़ के प्रत्याशी को अपार समर्थन लोगों ने दिया है और वो तीस तारीख को वोट में तब्दील होगा।
क्या कास्टिज्म एक बड़ा फैक्टर रहेगा?
कास्टिज्म नहीं, लोग घमंड को चकनाचूर करना चाहते हैं, विकास की दृष्टि से सरकार के साथ जुड़ना चाहते हैं,
क्या ये दो साल के कामकाज पर मुहर होगी सरकार के?
बिल्कुल निश्चित तौर पे।
और अगर हारे सर, हाइपोथेटिकल है हालांकि, अगर हारे तो क्या गठबंधन को स्वीकार नहीं किया गया, सरकार के कामकाज को पसंद नहीं किया गया ellenabad में?
ऐसा है, चुनाव में हार जीत तो निर्णायक मतदाता ने निर्णय करना है। बड़ौदा चुनाव भी हारे थे, तो इसका मतलब ये थोड़ा ही हो गया कि सरकार की कोई नाकामी की वजह।
वो एक साल, एक साल के कामकाज को लेकर हमने माना कि नहीं उतना पसंद किया गया होगा, या फिर हो सकता है कि हुड्डा साहब का गढ़ हो।
नहीं नहीं, वो पहले से ही कांग्रेस की सीट थी, ये भी पहले से ही इनेलो की सीट है।
जी।
अगर जीतते हैं तो ये क्रेडिट आप किसको देंगे?
जी, आप जाहिर है आप लोगों को।
तो फिर
देखिए, लेकिन ये चित भी आपका पट भी आपका वाली स्थिति है सर कि अगर जीते तो ठीक है आप लोगों ने सीट निकाल ली, अगर वो जीतेंगे तो आप कह देंगे उनके पास तो पहले से सीट थी, यानी उनको कोई क्रेडिट नहीं मिलेगा।
वो क्रेडिट मैंने कहा ना कि ये तो वहाँ के निर्णायक मतदाताओं ने फैसला करना है। हमारा काम है लोगों से संपर्क करना, उन्हें कन्विंस करना, उन्हें अगले तीन साल जो सरकार के पड़े हैं उससे सीधे तौर पे विकास से जोड़ने का, और हम उस काम में लगे हुए हैं।
आपने बिल्कुल, आपने बहुत चुनाव लड़े और लड़ाए, आपका लंबा चौड़ा राजनीतिक करियर है, क्या मानते हैं अगर जीते तो कितना मार्जिन हो सकता है? सही सही आप बताइएगा, आपका आपका आकलन क्या कहता है, अनुमान क्या कहता है?
नहीं, मैं कोई भविष्यवक्ता नहीं हूँ, राजनीति में ना ही भविष्यवाणी की जा सकती है।
जी जी
ये फैसला वहाँ के मतदाताओं को करना है। हमारा काम जो था वो जनसंपर्क का था, लोगों से एक एक से हाथ जोड़ करके निवेदन करके वोट मांगने का था, वो हमने मांगे हैं और शेष बचा हुआ समय है, इसमें भी हम डोर टू डोर जाएंगे, व्यक्तिगत संपर्क करेंगे, लोगों को कन्विंस करेंगे।
जी आखिरी अपील क्या करना चाहेंगे आप ellenabad के वोटर्स से, क्योंकि आखिरी दिन है आज कैंपेनिंग का?
मैं तो यही अपील करूंगा कि जिस तरीके से यहाँ के स्थानीय विधायक ने घमंड में आकर के चुनाव में झोंक दिया, आज उसका हिसाब चुकता करने का अवसर आपके बीच में आया है और आप सीधे तौर पे सरकार के तीन साल से जुड़ें ताकि प्रदेश के साथ साथ ellenabad विधानसभा क्षेत्र में भी रुके हुए विकास के काम हो सकें, यहाँ के लोगों की समस्याओं से उनको निजात मिल सके।
जी, बहुत शुक्रिया बातचीत के लिए। तो जेजेपी के राष्ट्रीय अध्यक्ष को आप सुन रहे थे, जिनका दावा है कि भय और घमंड की सियासत का ellenabad में अंत हो जाएगा, गठबंधन का उम्मीदवार भारी मतों से विजय हासिल करेगा। कैमरा पर्सन जसवीर मलिक के साथ मैं ज्योति सांगवान, सिरसा, Khabrain Abhi Tak.